स्कार दोस्तों तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे तो दोस्तों फिर से स्वागत आपको आपके इस वीडियो में बात करें दोस्तों आज की जो वीडियो है वो आपकी सीटेट दो हजार अठार है सीटेट दो हजार अठार है का जो एक सब्सक्राइब एक्षा 6-8 तक उसका यह पिपर है तो दोस्तों इसमें देखेंगे किस तरह के question आए थे और इनके questions पर options पर ठोड़ा discussion करते हुए वीडियो में आगे बढ़ते चलेंगे तो दोस्तों बने रहें इसमें तो जादतर आते हैं आपका पद्धीयांस और जादतर घंदी में आते हैं यानि ग्राम कर पॉट्षन से grammatic portion से आते हैं बट इसमें क्या होता है कि इसमें जादे तर आते हैं आपका गध्यांस पध्यांस और जादे तर pedagogy से related question आते हैं तो दोस्तों सबसे पहले 91 से लेकर जो है यहाँ पे लिखा कर और गध्यांस के अनुसारी हमें question answer देने होंगे लिखाएं भारत 15 अगस्ट 1947 को आजाद हुआ इस आजादी के लिए पूरे देश की जनता ने एक लंबा और मुश्कल संगर्स चलाया था इस संगर्स में समाज के बहुत सारे तबकों की हिस्सेदारी थी तरह तरह की प्रिष्ट भूमिके लोगों ने इसमें भाग लिया था वे स्वेतनता समानता तथा नीरने प्रिक्रिया में हिस्सेदारी के विचारों से प्रेरित थे अनोपने वे सक्सासन के तहट लोग बिरिटेस सरकार से बहबीत रहते थे वे सरकार के बहु सारे फैसले से ऐसे हमत थे लेकिन अगर वे इन फैसलों की आलोश ना करते तो उन्हें भारी खत्रों का सामना करना पड़ता था स्थिति बदल डाली राष्टवादी खुलेया बिरिटेस सरकार के अलोश ना करने लगे और अपनी मांगे पेश करने लगे 1885 में क्या हुआ 1885 में ही भारते राष्ट कांग्रेस ने मांग की की विधाई का में निर्वाचे सदस्य होने चाहिए यानि कि जो विधाई क्या है विधी बनाने वाली जो आपका खंड है उसमें क्या होना चाहिए निर्वाचे सदस्य होने चाहिए ना कि चुने चुनाए होने चाहिए और उन्हें बजट पर चर्चा करने के एउम परशन पूछने का अधिकार मिलना चाहिए 1909 में बने Government of India Act ने कुछ हद तक निर्वाचित प्रतिनिदी की ववस्ता को मंजूरी दे दी हाला कि बेटे सरकार के अंतरगत बनाई गई है शुरिवाती विधाई का है राष्टवादियों के बढ़ते जा रहे दवाब के कारण ही बनी लेकिन इन में भीत सबीस वश्यों को ने तो वोट डालने का अधिकार दिया गया और नहीं आम लोग निर्ने प्रिकरिया में हिस्सा ले सकते थे तो कुल मिला के दोस्तों यह जो हिस्ट्री से रिलेटेड आपका जो पैराग्राप था इसमें आपको बताया गया है कि सासनकाल में इंडिया की कैसी इस्तिति थी और अंदोलन किस कारण होते थे तो यह सब इसमें चर्चा की गई थी वैसे तो दोस्तों आप हिस्ट्री में इसा पढ़के जानते भी होंगे अब इसी के अनुसार हमें जो 91 से 98 तक क्वेस्चन आंस्वर दे रखें उनका हमें हम एसमें की गई बसें करना होगा तो सबसे पहले 91 केस्चेन ली ले लेते हैं लिखाए दोस्तों पहला कुष्चन कि लोग किन विचारों से प्रेरित होकर आजादी के संगर्स में सामिल होए थे तो बात कर लेक्ति ह्या समानता समानता भी चाहिए थी नेने परिक्रिया में इस्चेदारी यानि इन सभी में उन्हें क्या चाहिए थी इन सभी परिक्रियाव के कारण आजादी के लिए संघर्ष में सामिल हुए आंस्वर 4 इसका राइट हो जाएगा 91 के बाद इधर आ जाएंगे दोस्तो 92 92 यहां जाएगा बात कर लें लिखा है आजादी के संघर्ष के लिए यानि आजादी के लिए संघर्ष किस ने चलाया तो राष्ट कांग्रेस ने तो चलाया नहीं तो देश की जनता ने यह आपका सही लगड़ा बिडिक्टिस सरकार ने तो यह बिल्कुल नहीं सदस्श्यों ने पर इसमें देखे सबसे सूटेबल जनताने देश की जनताने इसके बाद 93 बात कर लेते हैं निम लिखित में से लोकतांतरिक व्यवस्ता का मुल्या कौनसा है समानता का स्वेतंता का विचारों के अभिवक्ति का या उप्युक सभी तो यहां लोकतांतरिक का मतलब इस सासक भाग चले गए ठीक है बशे भी अच्छा송 मिलेगा तो देखेंगे सरकार के खुलकर आरोचना होने लगी लोगों किसा आरी मिल गई लोकतांत्री के स्थाफित हो गया तो सबसे इसमें जो सुटे विले दोस्तों सरकार कोई खुलकर आलोचना होने लगी पैराग्राफ के अनुसार भी इसके बाद 94 के बाद 95 आ जाता है लिखा है कांग्रेस की क्या मांग थी बाहरतिय पूरजोर विरोध करें विधाइका में चुने हुए सदस्य हो बाहरत अंग्र वाक्य को चुनी है तो देखिए बात कर लेते शंगर्ष मनुस्य को सफलता दिलाता है संगर्ष मनुस्य को जारता है बिल्कुल नहीं संगर्ष मनुस्य को भटकाता है ये भी नहीं तो संगर्ष मनुस्य को निखारता है इन दोनों में फाइट है दो दोस्तों दो आंस्व सकार निकार देता है इसके बाद आगे बाद करें कुले आम सब्द का सर्फर्थम शॉट की कुल पंद का सार्थक पिरयोग होग है क्या है क्लिव नंगाड्य वज रहे थे तो यह तो अच्छा नहीं है दोस्तों खुले आम बरसात हो रही ये भी नहीं खुले आम बुराया हो रही थी खुले आम नाक बज रही थी तो खुले आम क्या हो रहा था बुराया हो रही थी इसके बाद 98 लिखा है लिखा है दवाब सब्द का प्रियोग कहां पर सही होगा यानि इसमें जहां भी खाली स्थान है यहां पर भर कर देख लेंगे लि Kend चड़ता डैस गिरता गया यानि दवाब गिरता गया तो नहीं होगा हमा का कम हो गया देखते हैं बीड़बार दवाब से यह भी नहीं सबी चुप्प्चप दवाब से तो यह नहीं तो आंस्वर दो आपका सही हो जाएगा देखिए यहां पर 98 समाप्त हो जाते हैं इसके बाद 99 पर करेंगे बात तो 99 यहां पर दिया गया है लेकिन उससे पहले हमें यहां पर भी एक पैराग्राफ दिया गया है इसे हम पढ़ लेंगे लिखा है 99 से 105 तक आपको आंस्वर देने से पढ़ करके तो इससे पढ़ लेते हैं थोड़ा सा तब हम इस पर आगे चर्चा करेंगे बात कर लें दोस्तों लिखा है मुख्य गयक के चटान जैसे भारिस वर का साथ देती वहे अवाज सुन्दर कमजोर कांपती हुई थी वहे मुख्य गयक का छोटा वाई है या उसका सिस्च है या पैदल मुख्य गयक की गरज में वहे अपनी गूंज मिलाता आया प्राचिन काल से गयक जब अंतरे की जटल तानों के जंगल में खोच चुका होता है या अपने ही सरगम को लांग कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में तब संगतकार ही इस्थाई को समालता है जैसे समेटता हो मुख्य गयक का पीछे छूटा हुआ सामान जैसे याद दिलाता हो उसका बच्पन जब वहे नौस किया था तारसप्त में जब बैठने लगता है उसका गला प्रेना साथ छोड़ती हुई अत्स हुआ होता गवाज से राख जैसा कुछ गिरता हुआ तभी मुख्य गयक तभी मुख्य गयक को ढांडस बनाता कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर कभी कभी वहे योही देता है उसका साथ यह बताने के लिए कि यह बताने के लिए नहीं और वहे फिर से गाया जा सकता है गाया जा चुका राग और उसकी आवाज में एक हिचक साप सुनाई देती है या सुवर को उचाने उठाने की कोसिस है उसे विफिलता नहीं उसे विफलता नहीं उसकी मनुस्यता समझा जाना चाहिए तो दोस्तों यह पैराग्राफ है इसके अनुसार हमें आंसो छाटने होंगे तो 99 ले ले लेते हैं लिखा है संगतकार के माध्यम से क अभी किस परकार के व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाहता है कौन से शहयोगी सहिर्दय समरस सदिल तो इसमें करेंगे दोस्तों सहयोगी के तरफ सहयोगी के तरफ यहां पर हंड़ाइड नमबर आ जाता है चटान जैसा बाहरी सुवर से आश्या है तो चटान जैसी बाहरी आध्या सवर सया से घंभीर आवास से घंभीर आवास से आगे बात करने 101 लिक्षाय दोस्तों गयक जब अंत्रे की जटिलतानों के जंगल में खो चुका होता है कि माइने याने अंत्रे को गाते हुए वह क्या है तो इसका मतलब है कि किसी भजन में लीन हो लीन आगे बात करें लिखा है अन हद सब्द में क्या है आपसर्ग नहीं है नहीं है अंपसर्ग है है हद पिरते है नहीं है अनुपसर्ग है जैसे कि अन को हटा देंगे तो हद रह जाएगा तो हद सब्दे और अन उपसर गया यह आपका राइट आपका अंसर हो जाएगा तीन इसके बाद एक सुतीन पर देखते हैं लिखा है राक जैसा गिरता हुआ का अर्थ है तो राक जैसा गिरता हुआ का अर्थ यहां पर पैरा में भी दिया था दोस्तों यहां लाश्ट में देखा था सुवर को यहां सुवर को राख जैसा गिरता आपको क्या है यहां पर सुवर लग रहा दोस्तों यहां यह देखिए सुवर की चर्चा ही थी सुनाई देती सुवर उंचा उठाने की कोशिश तो यहां गिरता हुआ राख जैसा आपका एक मिनट दोस्तों यहां पर यह हो जाएगा इसका बुझता हुआ सुवर बुझता हुआ सुवर इसके बाद 104 नमबर पर लिखा है संगतकार का अर्थ है गायक का साज उठाने वाला गायक का साथ लैने वाला गलत गायक के साथ गाने वाले गायक के विखरने से बचाने वाला इसके बाद 105 नमबर पर लिखा है कि डांडस बनाना का अर्थ है तसली देना यह आपकर आउठ हो जाएगा तसली देना इसके बाद बात करेंगे तो 105 के बाद आ जाएगा 106 106 से 120 तक हमें इस तरह से अपने पढ़ करके उसको आंस्वार को देने हैं तो बात कर लेते हैं 106 पर लिखा है दोस्तों 106 नमबर पर लिखा है कि पढ़ना सीखने के लिए आवश्यक है कि केवल लक्षवास सुनने का माहुल मिले गलत घर की वासा सुनने बूलने को मिले ये हो सकता है बट इससे आगे देख लेते हैं लक्षवासा की अर्थपूर्ण और रोचक सामगरी सुनने पढ़ने को मिले या चार्ट अधिक से अधिक अक्षा में लाएं तो ये भी नहीं तो इसमें हो जाएगा लक्षवासा अर्थपूर्ण जरूर्ण होनी चाहिए दोस्तों अर्थपूर्ण और रोचक जहां मिलेगा वही आपकानस्वार्ण अच्छा माना जाता है दोस्तों इसके बाद आगे बाद करें 107 लिखा है कि भारत भासा केवल अभी वक्ती का माध्यम ही नहीं बलकि स्वैम से डैस का माध्यम है लिखने का पढ़ने का बादचीत करने का सुनने का तो बादचीत करने में सुनना बोलना सवा जाएगा देखिये दोस्तों सुनना बोलना सवा जाएगा इसलिए बाच्ची आपका राइट हो जाएगा इसके बाद बात कर लेते हैं लटके होकर रोते हो यह है कथन क्या दर्स आता है यजा यह कथन क्या कहना चाहता है बात कर लें जैसे कि भासा को बैच्चों की चेहां बात हरे हैं इसके बाद आगे बात करें 107 एक आठ हो गयां कहानी के संदर ना अवश्ठ करें कहानी में संवाद besty स्माइज ऑगो दोशे में उसäsी चुने गया है कहा अधियापक को बच्चे में राइपक होना चाहिए या बच्चे के लिए क्या करना चाहिए करना चाहिए भासा सिध्धान्तों की समझ विख्षीट पर पर बल दयाएं तो बल तो कभी दयना नहीं तो अलंकारिट भाणारिग की समझा विक्सित करने लंकारी को नहीं तो इसे ड़ा बात कर लेंगए निमबर 3 इसकाल हो जाएगा इसके बाद 110 के बाद 111 लिखा है लिका कोई बह। सकते हैं यह कुछ हर्त संभव है कोई बदय कोई है चलें unlucky शांटा थैंसे हुआ दूसिति section दूसिति निए कोई दूसी लेग्यों करते हैं कैसे की इस बत करें विंद शायों के शलsexL stopping बी एल बाल वी आई के एस यदि हम इसे हिंदी में पढ़ है तो लिख जाएगा बाल विकास तो दोस्तों जबकी पढ़ हम हिंदी में रहे हैं और देव नागरी में लिखना चाहिए बट यह क्या हैं इंग्लिस की रोमन लिपी में लिखा गया है इसलिए हम कह सकते कि किसी भासा को कुछ हद तक दूसरी लिपी में भी लिखा जा सकता है इसके बाद आगे बात कर लेंगे 112 112 इधर आ जाएगा दोस्तों लिखा है कि भासा सभी विश्य को डैस में है नी ही थे क्या है तो पढ़ने में, अध्यायों में, केंद्र में, प्रारंब में भासा को सभी विश्य के किसमें रखते हैं केंद्र में रखते हैं बात कर लेते हैं अगला 113 लिखा है 113 पर लिखा है दोस्तों यहां लिखा है कि कवीता का एक निश्चित अर्थ होता है जिसे सभी विध्यारती को पढ़ना चाहिए इस कथन के बारे में आप पांते हैं कि किसी कवीता को एक निश्चित अर्थ के साथ पढ़ना चाहिए ये तो है ठीक है सभी विध्यारती अपने अनूबह और परिष्वेस में ही कवीता से मज़ते हैं भी ठीक लग रहा है बट इसमें सही options चुनेंगा दोस्तों लिखा है कभी ने कवीते का अर्थ में लिखी हर बात विध्याते को समझानी चाहिए यह बी अलग-अलग समझने से पढ़ने की परिकरिया बादित होती तो यह तो होगा नहीं दोस्तों बट इसमें आपका यह हो जाएगा सब बच्चे अपने अपने अनूभव से सीखते हैं को कि दोस्तों कवीता अगर हम सिखाते हैं किसी बच्चे को तो हर किसी के में थोड़ा थोड़ा difference अर्थ निकलक करने की समझ बनती है सही लग रहा व्याकरन सम्मत भासा सीखने को मिलती है नहीं किताब के बारे में जानकरी लेखा को के बारे में जानकरी तो राइट आंस्वर एक नंबर हो जाएगा इसके बाद 118 पर आपकी द्रेश्टी में अभ्यास आपकी द्रेश्टी में अभ्यास क है पाठ्थों को समझने में मदत करते हैं बच्चों को बाषे के बारए में बताते हैं लि newborn सामगरी रखने का उदेश्य है बहुसी सामगरी से परीचे कराना नहीं पेड़स्व Il Attων को रखने के अफसर हो देश्सा को हिंदी hopEd लिखाए यदि आपकी कक्छा में द्रिष्टी बादित बच्चे हैं तो आप उन्हें विसे सान बुद्धी से पढ़ाएंगे नहीं दोस्तों उन्हें पढ़ने के उप्युक साधन देंगे अच्छा लग रहा है उन्हें सभी बच्चों से अलग गतिविदी देंगे ये भी आसानी से सीख सके तो दोस्तों ये 120 जो आपका क्वेस्चन कंपलीट हो गए यहां से आपका नेक्स पॉर्षन सुरू होता वर्ट हम वीडियो यहीं तक रहने देंगे तो दोस्तों बताएं वीडियो को अगर कोई आपकी वेरी से कोई आपको गलत क्वेस्चन लगता तो आप कमेंट में जरूर लिख के हमें बताएं मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों तैयारी आप करते रहें किसी ना किसी माध्यम से जैसे कि आपको बता है कि आपका 21 जूलाइ सौरी 21 जनवरी 2024 को एक्जाम है तो दोस्तों एंसी आइटी ब दोस्तों एंसी आपका